हेलो दोस्तों, ABC coaching यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैक बोर्ड की तरफ से आज की डेट में बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है क्लास ट्वेल्व के रिजल्ट को लेकर। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, जिसमें बताया गया है कि इंटर के रिजल्ट की तिथि में बदलाव किया गया है। इंटर के रिजल्ट का इंतज़ार आप कर रहे हैं तो आपको जो है और कुछ दिन जो है आप लोगों को इंतज़ार करना होगा। तो दोस्तों चलिए देखते हैं पूरी जानकारी को। तो इससे पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि जैसे ही रिजल्ट जारी होती है तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल के द्वारा एक शॉर्ट लिंक दिया जाएगा, जिससे जो है आप अपना रिजल्ट सबसे पहले चेक कर पाएंगे। जिस तरह से क्लास अलेवेंथ और क्लास टेंथ का जो है शॉर्ट लिंक दिया गया था, जो जिसमें से सभी बच्चे जो अपना रिजल्ट जल्दी से जल्दी चेक कर पाए थे। क्योंकि दोस्तों जैसे कि रिजल्ट चेक होता है तो जैक बोर्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जो है सर्वर काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाता है और हैंग करने लगता है और काफ़ी बच्चे जो अपना रिजल्ट चेक नहीं कर पाते हैं। इसलिए दोस्तों आप हमारे चैनल को अभी ज्वाइनिंग कर लीजिए ताकि जैसे ही रिजल्ट जारी होती है एक शॉर्ट लिंक दिया जाएगा, जिससे जो है आप अपना सबसे पहले रिजल्ट चेक कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, जो अपडेट आई है आज के डेट में उसको हम देखते हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं पूरी जानकारी को। तो देखिए दोस्तों, मैंने जो है आज के प्रभात खबर को ऑन करके रखा हूँ, जिसमें बताया जा रहा है, देखिए दोस्तों आप यहाँ पे स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे, जिसमें सबसे पहले यहाँ पे बताया जा रहा है कि इंटर साइंस व कॉमर्स का रिजल्ट इसी हफ्ते। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आप ध्यान देंगे कि पिछले अपडेट में भी आपको बता दें कि जैक बोर्ड ने जो है एक अपडेट जारी किया था, जिसमें यह बताया था कि 15 जुलाई से पहले, जी हाँ दोस्तों 15 जुलाई से पहले आप लोगों का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, ये बहुत ही बड़ी अपडेट जारी किया हुआ था जैक बोर्ड की तरफ से। तो दोस्तों आज जो है अपडेट जारी हुआ है, जिसमें यह बताया गया कि रिजल्ट के लिए जो है आपको और कुछ दिन इंतजार करना होगा, यानी कि संडे से पहले आप लोगों का जो रिजल्ट है जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, और कुछ दिन आप लोगों को इंतजार करना होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये साफ साफ बताया गया कि इंटर साइंस और कॉमर्स की रिजल्ट की तिथि जो है इसी हफ्ते जारी होगी। अब रिजल्ट किस दिन जारी होगी यह भी इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो का आप अंत तक देखें। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आगे अपडेट हम की ओर देखते हैं। तो इसमें क्या क्या बताया गया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे बताया गया है Ranchi Jharkhand academic council JAC की तरफ से इंटरमीडिएट साइंस और कॉमर्स संकाय का रिजल्ट इस सप्ताह जारी कर दिया जाएगा, यानी कि इसी सप्ताह जो आप लोगों का रिजल्ट जो है जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे यह बताया जा रहा है कि वही जुलाई के अंत तक जो है इंटरमीडिएट आर्ट्स का रिजल्ट की भी जारी कर दिया जाएगा। यानी कि बता दें दोस्तों कि इसके बाद यानी कि साइंस और कॉमर्स के रिजल्ट जारी करने के बाद इसी हफ्ते आप लोगों का रिजल्ट जारी हो जाएगा।
उसके बाद जो है रिजल्ट जो है जुलाई के अंत तक जो है आर्ट्स का रिजल्ट जारी किया जाएगा, ठीक है। ये जो है तिथि में बहुत ही बड़ा बदलाव किया गया है। पहले ये बोल रहा था कि 20 तारीख तक में जो है आप लोगों का इंटर आर्ट्स का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, लेकिन दोस्तों अब तिथि बढ़ गई है। उसमें यह बताया जा रहा है कि इंटर आर्ट्स का रिजल्ट जो है जुलाई के अब अंत तक जारी किया जाएगा, ठीक है। और बारहवीं क्लास का जो है साइंस और कॉमर्स का जो रिजल्ट है अब जो है बीस तारीख तक में जारी किया जाएगा। यानी कि दोस्तों बता दें कि रिजल्ट की तिथि में बहुत ही बड़ा बदलाव किया गया है। आपको पहले भी बताए थे कि सिचुएशन सही रहता है तो आप लोगों को रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। और सिचुएशन में कुछ गड़बड़ी होती है या कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो रिजल्ट की तिथि में बदलाव किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि जैक ने रिजल्ट प्रकाशन की तैयारी लगभग जो है पूरी कर ली है। जी हाँ दोस्तों, लगभग पूरी तरह से वो तैयार कर लिए हैं, आप लोगों की रिजल्ट जो है पूरी तरह से तैयार बनकर हो चुका है, ठीक है। इंटर की परीक्षा फरवरी में हुई थी, जबकि कॉपियों की मूल्यांकन मई के अंतिम सप्ताह से शुरू हुआ था, ठीक है। यानी कि बता दें दोस्तों कि आप लोगों की जो परीक्षा है फरवरी तक में समाप्त हो गया था, ठीक है। लेकिन कॉपी का जो मूल्यांकन जो है वो मई के अंतिम सप्ताह तक में शुरू हुआ था, जैसे कि अट्ठाईस मई से शुरू हो चुका था, ठीक है। तो यहाँ पे यह बताया जा रहा है कि जैक ने आठ जुलाई को मैट्रिक की बोर्ड परीक्षा दो हज़ार बीस का रिजल्ट जारी किया था। यानी कि चार जुलाई को आप ध्यान देंगे, चार जुलाई के ग्यारहवीं क्लास का रिजल्ट जारी किया हुआ था और उसके बाद आठ जुलाई को जो है टेंथ क्लास का रिजल्ट जारी किया हुआ था। लेकिन ठीक है, तो जिसमें यह बताया गया था कि पिछले अपडेट में आप थोड़ा सा ध्यान देंगे, जिसमें पिछले अपडेट में बताया गया था कि क्लास ट्वेल्व का साइंस और कॉमर्स का रिजल्ट जो है, ठीक है, पंद्रह जुलाई से पहले जारी कर दिया जाएगा, यानी कि संभावना बताई जा रही थी। अब लेकिन दोस्तों बता दें कि रिजल्ट की तिथि में बदलाव किया गया है, कुछ दिन जो है बढ़ाया गया है, ठीक है। तो ये आपको संडे तक, यानी इस हफ्ते तक, इस हफ्ते के संडे तक में किसी भी दिन जो है आप लोगों का रिजल्ट जारी कर सकता है। आप बीच बीच में जो है जैक बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट जो चेक करती है, ठीक है, और कोई भी अपडेट आती है तो सबसे पहले आपको हम, हम बताने की कोशिश करेंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जैसे ही रिजल्ट जारी होती है सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा। उसके बाद जो है एक शॉर्ट लिंक दिया जाएगा जिसके माध्यम से आप सबसे पहले अपना रिजल्ट चेक कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में।